Astrology डिवाइन दैवी विद्या है। अभी जो टॉपिक चल रहा है वो डिफरेंट हाउसेस से रिलेटेड जो चीज़ों को बता रहे हैं। तो लास्ट Lecture में हमने थर्ड हाउस स्टार्ट किया है, तीसरा कुंडली का तीसरा हाउस, ये लग्न है, ये सेकंड हाउस, ये थर्ड हाउस। तो थर्ड हाउस से रिलेटेड चीज़ें आपको बताएं कि क्या-क्या चीज़ें इससे देख सकते हैं। तो लास्ट Lecture में हमने थर्ड हाउस से स्टार्ट किया, तो इससे आपको बताया था कि जो जो चीज़ें हम इससे देख सकते हैं या बता सकते हैं कैंडिडेट को, तो वो एक तो थर्ड हाउस से व्यक्ति के साहस, पराक्रम और इसके अलावा उसकी मेहनत के बारे में बता सकते हैं कि कितना मेहनती है, कितना मेहनत कर सकता है, उसके छोटे भाई बहन के बारे में आप बता सकते हैं। इसके अलावा वो शॉर्ट डिस्टेंस की यात्राएं, जो शॉर्ट डिस्टेंस की यात्राएं हैं, जर्नी है, उसके बारे में आप बता सकते हैं। और जो कैंडिडेट व्यक्ति है उसका पड़ोसी नेबर कैसा है, नेबर के बारे में फुल डिटेल आप बता सकते हैं। इसके अलावा उसकी संगत कैसी होगी, कंपनी कैसी होगी, उसके फ्रेंड्स अच्छे हैं, ख़राब हैं, किस तरह की संगत है। और इसके अलावा वो थर्ड हाउस से आप रोड के बारे में, रास्ता, मार्ग, रोड जो है, या रोड के ऊपर कोई एक्सीडेंट अगर हो रहा है, दुर्घटना, तो उसके बारे में फुल डिटेल आप जान सकते हैं, राइट। इसके अलावा आर्म जो भुजा है, आर्म के बारे में और राइट ईयर, राइट ईयर के बारे में आप बता सकते हैं। दाहिने कान में अगर कोई प्रॉब्लम है तो उसके बारे में आप प्रेडिक्शन यहाँ थर्ड हाउस को देख के कर सकते हैं। तो उसमें छोटे भाई बहन का हमने स्टार्ट किया था। तो थर्ड हाउस से रिलेटेड जो चीज़ें आपको देखनी है छोटे भाई बहन से संबंधित, एक तो आप थर्ड हाउस देखिए और थर्ड हाउस का लॉर्ड देखिए, यानी उसका स्वामी क्या क्या है, कहाँ पर है, कैसा है, योग कारक है, मारक है। और इसके अलावा जो थर्ड का कारक ग्रह है, रिप्रेजेंटेटिव या केयर टेकर है, वो मार्स या मंगल होता है। तो मंगल के बारे में आपको फुल डिटेल मालूम होना चाहिए इससे। और ये तो अभी डी वन कुंडली की बात हो रही है, दृश्य जन्मांग या जन्म कुंडली, और इस इसी के आधार पर जो द्रेष्काण कुंडली बनती है, डी थ्री कुंडली, तो उसको भी देखना ज़रूरी है। तो डी वन कुंडली और डी डी थ्री कुंडली में तृतीयेश और थर्ड हाउस, तृतीयेश यानी उसका लॉर्ड और मंगल, ये सब पूरा फुल डिटेल देख के आप ये छोटे भाई बहन के बारे में फुल डिटेल आप पूरा बता सकते हैं, राइट। <clears throat> तो पिछले Lecture में हमने आपको बताया था कि छोटे भाई बहन का सुख है कि नहीं व्यक्ति की कुंडली में। आप इस कुंडली को देख के ही बता सकते बताएंगे कि उसके व्यक्ति के छोटे भाई बहन हैं या नहीं, या उसके जीवन में उनका सुख है कि नहीं, इसके बारे में बताया था। तो आज जो टॉपिक है वो है छोटे भाई बहन से रिलेटेड, वो उस व्यक्ति के क्या संबंध होंगे, आपस में कॉपरेशन है या नहीं है, या उनमें फ्रेंडली रिलेशन है या एक शत्रुता वाला रिलेशन है, इसके बारे में। और इसके अलावा छोटे भाई बहन को क्या जीवन में कष्ट हो सकता है, कोई बीमारी आ जाए, कोई कष्ट हो जाए या उनको उनकी मृत्यु ही हो जाए, तो उसके बारे में बताया जा सकता है। और छोटे भाई बहन की मृत्यु का समय भी आप इसको देख के बता सकते हैं। थर्ड हाउस, इसका लॉर्ड और मंगल, डी वन कुंडली और डी थ्री दोनों कुंडली को देख के आप ये सारी चीज़ें ये बता बता सकते हैं। तो इसके बारे में टॉपिक शुरू करते हैं कि ये छोटे भाई बहन से संबंध कैसा है, जातक का संबंध किस तरह का होगा। तो इस संबंध को देखने के लिए आप सबसे पहले ये देखिए कि लग्नेश का तृतीयेश यानी लग्न के लॉर्ड का थर्ड के लॉर्ड से क्या संबंध है। तो अगर लग्नेश तृतीयेश या थर्ड के लॉर्ड का मित्र है तो वो उस व्यक्ति के उसके भाई बहन से रिलेशंस अच्छे होंगे, एक फ्रेंडली रिलेशन होंगे, आपस में कॉपरेशन होगा। लेकिन अगर वो एक सम है, एक एवरेज है, तो एक एवरेज रिलेशन रहेगा, ना बहुत फ्रेंडली है ना कोई दुश्मनी है, इस तरह का रिलेशन रहेगा। और अगर वो आपस में एनिमी हैं यानी शत्रु हैं, तो उस केस में फिर ये रिलेशंस बहुत ख़राब रहेंगे और एक दूसरे की हेल्प का तो कोई बात ही नहीं है वहाँ पर, क्योंकि आपस में एक दूसरे के शत्रु हैं। लेकिन एक पॉइंट ये है कि जन्म कुंडली में अगर आप देखें तो हमेशा आप देखेंगे कि लग्नेश और तृतीयेश में नैसर्गिक या नेचुरल वे में कभी भी मित्रता नहीं होती, राइट। वो एक दूसरे के फ्रेंड कभी हो ही नहीं सकते नैसर्गिक रूप से। जैसे फॉर एग्जांपल देखिए, यहाँ अगर मेष लग्न है, राइट, मेष लग्न का स्वामी मंगल है, तो एक दो तीन यहाँ पे ये थर्ड स्थान का स्वामी क्या होगा, बुध हो जाएगा, मरकरी। तो मंगल और बुध में आपस में शत्रुता है, एक दूसरे के शत्रु हैं। सेकंड लग्न देखिए, वृख लग्न, अगर टॉरस लग्न है तो यहाँ पर इसका स्वामी क्या होगा, शुक्र होगा। और दो तीन चार यहाँ का स्वामी थर्ड का वो चंद्रमा हो जाएगा। शुक्र और चंद्रमा में आपस में रिलेशन अच्छा नहीं है, शत्रुता है। इस तरीके से आप एक से लेके बारह लग्न कहीं भी देख लीजिए तो या तो आपस में शत्रु होंगे या मित्र शत्रु होंगे, या एक एक शत्रु है तो दूसरा सम है, एक मित्र है तो दूसरा सम है, या एक मित्र है दूसरा शत्रु, इस तरीके से करके, लेकिन दोनों परस्पर एक दूसरे के मित्र हो जाएं ऐसा पॉसिबल नहीं है। तो इस चीज़ को तो देखना ज़रूरी है कि ये इसका मित्र है या नहीं लग्नेश तृतीयेश का। तो क्या रिलेशन इसके लिए फिर आप करेंगे कि आप पंचधा मैत्री चक्र देखिए। तो इसके लिए एक तो नैसर्गिक रूप से देखिए कि क्या आपस में मित्रता है या शत्रुता है या सम है, और फिर उसको तात्कालिक जो मित्रता शत्रुता वाला एक चार्ट बनता है उसको देख के और दोनों को मिला के जो चार्ट बनेगा उसको पंचधा मैत्री कहते हैं। तो पंचधा मैत्री चक्र से आप फाइनल जजमेंट लीजिए कि लग्नेश तृतीयेश का मित्र है या सम है या वो शत्रु है, इसके आधार पर आप बताएंगे, राइट।
एक तो ये पॉइंट हुआ। इसके अलावा बहुत सारे पॉइंट्स हैं ऐसे कि लग्नेश से मान लीजिए तृतीयेश, लग्नेश से तृतीयेश, लग्न का लॉर्ड और थर्ड का लॉर्ड, तो ये आपस में कितने डिस्टेंस पे बैठे हुए हैं, राइट। लग्न का लॉर्ड और थर्ड का लॉर्ड ये आपस में कुंडली में कितने डिस्टेंस में है। अगर केंद्र या त्रिकोण में हो, केंद्र का मतलब एक चार सात दस, त्रिकोण मतलब एक पाँच नौ, अगर इतने डिस्टेंस में है तो बहुत बढ़िया बात, आपस में बहुत बढ़िया फ्रेंडली रिलेशन रहेगा, एक दूसरे को कॉपरेट करेंगे। लेकिन अगर वो छः आठ बारह में रिलेशन आ जाए, लग्नेश से तृतीय छः आठ या बारह में बैठ जाए, तो उस केस में फिर आपस में शत्रुता रहेगी और वो वहाँ कॉपरेशन का तो सवाल ही नहीं उठता, एक दूसरे के वो दुश्मन है बिल्कुल। इस तरीके से देखते हैं, राइट। मान लीजिए कि डी वन कुंडली है, ये जन्म कुंडली है, अगर किसी कोई जन्म कुंडली है, उसमें डी वन का लग्नेश, राइट, डी वन का लग्नेश और डी थ्री का लग्नेश, डी वन का लग्नेश और डी थ्री यानी द्रेष्काण कुंडली का लग्नेश कोई ग्रह होगा, तो आप देखिए इस कुंडली में अगर वो आपस में मित्र हैं तो फिर ये अच्छे रिलेशंस रहेंगे और एक दूसरे के मित्र रहेंगे। लेकिन अगर यहाँ का लग्नेश, डी वन का लग्नेश और डी थ्री का लग्नेश अगर आपस में शत्रु हैं यहाँ पे, तो उस केस में फिर वो शत्रुता रहेगी और कॉपरेशन नहीं रहेगा आपस में, राइट। मान लीजिए कि डी वन का लग्नेश जो है वो डी थ्री कुंडली में चला जाए। आप देखिए कि यहाँ का जो लग्नेश है, यहाँ जैसे मंगल है, तो ये मंगल डी थ्री कुंडली में कहाँ बैठा है, राइट। अगर मित्र राशि में बैठा हो वहाँ पे डी थ्री कुंडली में, या मित्र ग्रह के साथ में बैठा हो, उस केस में जातक का उसके भाई बहनों से रिलेशंस बढ़िया रहेगा, वो आपस में फ्रेंडली रहेंगे। लेकिन अगर यहाँ का जो लॉर्ड है यानी मंगल, ये डी थ्री कुंडली में जाके वहाँ पे शत्रु की राशि में बैठ जाए या शत्रु ग्रह के साथ में बैठ जाए, उस केस में फिर वो जातक का अपने भाई बहनों के साथ रिलेशन अच्छा नहीं होगा, वो आपस में एक दूसरे के शत्रु होंगे, राइट। इस तरह से देखते हैं। मान लीजिए कि डी वन का लग्नेश है, ये डी वन का लग्नेश कोई मेल प्लेनेट है। मेल प्लेनेट का मतलब कि सूर्य है, मंगल है, बृहस्पति है, इस तरह के ग्रह हैं, तो वो डी थ्री लग्नेश के साथ, राइट, डी वन का लग्नेश कोई मेल प्लेनेट होके डी थ्री लग्नेश के साथ अगर मित्र ग्रह के साथ युत या दृष्ट है, फिर से बताते हैं कि डी वन का लग्नेश कोई मेल प्लेनेट हो जो डी थ्री लग्नेश के साथ मित्र ग्रह से अगर युत या दृष्ट है, उस केस में फिर भाई से रिलेशन बढ़िया, भाई से रिलेशन बढ़िया हुआ, क्योंकि यहाँ पर ये मेल प्लेनेट है। देखिए अगर ये लग्नेश अगर मान लीजिए कि फीमेल प्लेनेट है, फीमेल मतलब चंद्रमा है, शुक्र है, इस तरह के जो फीमेल प्लैनेट्स हैं, वो अगर यहाँ पर लग्नेश जो फीमेल प्लेनेट है वो अगर ये डी थ्री लग्नेश के साथ अगर उसके वो मित्र ग्रह के साथ युक्त या दृष्ट है या वो अच्छे राशि में बैठा है या अच्छे रिलेशंस हैं, उस केस में फिर वो व्यक्ति के अपनी बहन के साथ रिलेशन बढ़िया होंगे। डी वन का लग्नेश डी थ्री के लग्नेश के साथ अगर मित्र ग्रहों से युत या दृष्ट हो तो भाई से रिलेशन अच्छा। डी वन का लग्नेश फीमेल प्लेनेट होके, स्त्री ग्रह होके अगर डी थ्री के लग्नेश के साथ मित्र ग्रहों से युक्त या दृष्ट होगा तो बहन से रिलेशंस बहुत बढ़िया होंगे इस व्यक्ति के और बहुत फ्रेंडली रिलेशन एक दूसरे को कॉपरेट करेंगे, राइट। तो ये इस तरह से देखते हैं कि वो क्या संबंध होगा। अब ये सेकंड पॉइंट देखते हैं कि छोटे भाई बहन को क्या अरिष्ट हो सकता है, यानी जीवन में उसको क्या कष्ट आ सकते हैं, बहुत ज़्यादा कष्ट हो या बहुत परेशानी में आ जाए वो, या कोई ऐसा भयंकर बीमारी हो जाए या उसकी मृत्यु ही हो जाए, तो उस चीज़ को कैसे देखते हैं, राइट। तो मान लीजिए कि ये कुंडली में थर्ड हाउस हम देख रहे हैं छोटे भाई बहन के लिए, तो थर्ड हाउस में कोई पाप ग्रह बैठ जाए, राइट, कोई पाप ग्रह यहाँ बैठ जाए और पाप ग्रह की दृष्टि भी हो जाए, लेकिन शुभ ग्रह की दृष्टि न हो, पाप ग्रह बैठा हो और पाप ग्रह की दृष्टि हो जाए, तो फिर ऐसे समय में वो छोटे भाई बहन को अरिष्ट, उसको अरिष्ट कहते हैं, यानी या तो बहुत भयंकर उसको कष्ट होगा या फिर मृत्यु हो जाएगी, राइट। इस तरह से देखते हैं। मान लीजिए कि थर्ड हाउस में कोई पाप ग्रह बैठा है और ये थर्ड हाउस पाप ग्रह के मध्यस्थ है, यानी थर्ड हाउस में तो पाप ग्रह है और इसके यहाँ सेकंड हाउस में भी पाप ग्रह और फोर्थ में भी पाप ग्रह, यानी दो पाप ग्रह के बीच में आ गया ये, और खुद में थर्ड हाउस में पाप ग्रह बैठा है और इस पे भी पाप ग्रह की दृष्टि हो जाए, उस केस में फिर वो भाई बहन का बचना मुश्किल या उसमें उनकी डेथ हो सकती है, राइट। मान लीजिए कि ये इसमें थर्ड हाउस में मंगल ही बैठ जाए, मंगल जो इनके कारक हैं छोटे भाई बहन के, थर्ड हाउस में अगर मंगल ही बैठ जाए और वो उसमें पाप ग्रह की दृष्टि आ जाए लेकिन शुभ ग्रह की दृष्टि न हो, तो ऐसे केस में फिर भाई बहन की मृत्यु हो सकती है या उन्हें कोई बड़ा, बड़ा भयंकर जो है कोई कष्ट हो सकता है, राइट। देखिए थर्ड हाउस में आपने सुना है या अभी कई बार बता चुके हैं कि तीन थर्ड हाउस में पाप ग्रह का बैठना अच्छा होता है, राइट, लेकिन वो भाई बहन के ख्याल से अच्छा नहीं होता। बाकी चीज़ों के लिए अच्छा है कि अगर थर्ड हाउस में पाप ग्रह बैठेंगे तो वो इस व्यक्ति का साहस, पराक्रम, मेहनत और वो बढ़ा देंगे और उससे उसको मेहनत करने से उसको सफलता मिलेगी, उसको सक्सेस मिलेगी मेहनत से, या बाकी उसका पड़ोस अच्छा होगा, संगत अच्छे, बाकी सब चीज़ें बढ़िया होंगी, लेकिन भाई बहन का जो पॉइंट है वो फिर यहाँ ख़राब हो जाएगा, अशुभ होगा, राइट। तो इस तरीके से इसको देखा जाता है। और मान लीजिए कि थर्ड हाउस का लॉर्ड है, राइट, थर्ड हाउस का लॉर्ड जो है वो मंगल के साथ मिलकर आठवें या बारहवें में भाव भाव में बैठ जाए। ऐसे जो अरिष्ट योग बता रहे हैं कि थर्ड हाउस का लॉर्ड मंगल के साथ मिलकर यहीं बैठ जाए, एर्थ स्थान में बैठ जाए या ट्वेल्थ स्थान में बैठ जाए और पाप ग्रह की दृष्टि हो लेकिन शुभ ग्रह की दृष्टि न हो, उस केस में फिर भाई बहन की मृत्यु हो सकती है या फिर उन्हें कोई ऐसा अरिष्ट हो सकता है, भयंकर बीमारी वगैरह हो सकती है, राइट। मान लीजिए कि थर्ड हाउस का लॉर्ड, थर्ड हाउस का लॉर्ड यानी तृतीयेश प्लस राहु केतु मिलकर छः आठ बारह में कहीं बैठ जाए, राइट। यहाँ पे थर्ड का लॉर्ड प्लस राहु केतु, राहु या केतु, इनके साथ मिलकर छः नंबर, आठ नंबर, बारह नंबर कहीं बैठ जाएं और पाप ग्रह की दृष्टि हो जाए, तो ऐसे केस में फिर वो बचपन में ही भाई बहन की मृत्यु हो जाती है। क्यों इतना ज़्यादा वो पाप प्रभाव है उसके ऊपर कि वो बचना मुश्किल होता है और छोटे भाई बहन की मृत्यु हो सकती है बचपन में ही, राइट।
मान लीजिए कि थर्ड का लॉर्ड है, तृतीयेश जो थर्ड का लॉर्ड है, ये नीच राशि में कहीं बैठ जाए, कुंडली में नीच राशि में बैठा है, राइट, उस पर पाप ग्रह की भी दृष्टि हो जाए लेकिन शुभ ग्रह की दृष्टि न हो, उस केस में भी भाई बहन की मृत्यु हो सकती है। मान लीजिए कि थर्ड का लॉर्ड जो है छः आठ बारह में बैठ जाए, राइट, छः आठ बारह में बैठ जाए और इसके अलावा थर्ड हाउस में राहु और शनि बैठ जाए, थर्ड का लॉर्ड कहीं छः आठ बारह में बैठ गया और थर्ड हाउस में राहु प्लस शनि बैठ जाएँ और पाप ग्रह की युति दृष्टि हो जाए, तो फिर उस केस में वो भाई बहन की डेथ हो जाएगी। थर्ड हाउस का मान लीजिए कि थर्ड हाउस जो है इसका लॉर्ड प्लस मंगल दोनों मिल के अगर एर्थ हाउस में बैठ जाएँ, स्पेशली एर्थ हाउस में बैठ जाएँ और अगर पाप ग्रह की दृष्टि हो जाए तो फिर भाई या बहन का बच, बचना मुश्किल होता है, उनकी मृत्यु हो जाती है, राइट। और इस तरह के बहुत सारे हैं अरिष्ट योग जो है बनते हैं। मान लीजिए कि कुंडली का नाइन्थ स्थान है, राइट, ये जो तो भाग्य का स्थान है, धर्म का स्थान, तो यहाँ पर अगर सिंह राशि का सूर्य बैठ जाए, सिंह राशि का सूर्य यानी सूर्य अपने स्वग्रही हो गया, अपनी राशि में बैठ गया यहाँ पे, तो डायरेक्ट दृष्टि देखिए यहाँ पर पड़ रही है इसकी ना, तो सूर्य यहाँ अगर सिंह राशि में बैठ गए स्व राशि के होके सिंह राशि में, तो यहाँ पर भाई बहन का बचना मुश्किल होता है। लेकिन अगर उसमें कोई एक बच जाए, कोई अगर एक बच जाएगा तो फिर बहुत ही फेमस, बहुत विख्यात ऐसा पुरुष बाद में होगा फिर, राइट, इस तरह से है। मान लीजिए कि डी थ्री का लग्नेश, जो द्रेष्काण कुंडली का लग्नेश है, वो डी वन कुंडली या डी थ्री कुंडली में, डी थ्री का लग्नेश, द्रेष्काण कुंडली का लग्नेश डी वन कुंडली या डी थ्री कुंडली में वो छठे या आठवें भाव में बैठ जाए, छठे आठवें बैठ जाए और पाप ग्रह की दृष्टि हो जाए, तो ऐसे फिर व्यक्ति के भाई बहन का नाश होता है या उनकी डेथ हो जाती है, या फिर वो बाद में ऊंचाई से गिर कर उनकी डेथ हो जाती है। मान लीजिए कि डी थ्री का लग्नेश है वो मंगल ही है, मान लीजिए डी थ्री का लग्नेश द्रेष्काण कुंडली का लग्नेश जो है मंगल है, और वो अगर डी वन कुंडली में अगर बैठ जाए, डी वन कुंडली में बैठ जाए, यहाँ पर छठे आठवें में बैठ जाए वो, और अगर पाप ग्रह की युति दृष्टि भी हो जाए, तब भी उस केस में भाई बहन की डेथ होती है या फिर वो ऊंचाई से गिरकर उनकी डेथ हो जाती है, राइट। इस तरह से देखते हैं। ये आपको बताया कि संबंध किस तरह हो सकते हैं, अरिष्ट के योग क्या हो सकते हैं। अब देखते हैं कि भाई बहन का मृत्यु का समय भी आप मालूम कर सकते हैं कुंडली को देख के। तो इसके लिए भी पॉइंट्स हैं कि मान लीजिए तृतीयेश यानी थर्ड का लॉर्ड, इसके साथ में अष्टमेश बैठ जाए, अष्टमेश यानी एर्थ का लॉर्ड, तो थर्ड के लॉर्ड के साथ एर्थ का लॉर्ड बैठ गया, राइट, या तृतीयेश के ऊपर अष्टमेश की दृष्टि हो जाए, तृतीयेश जो थर्ड का लॉर्ड है, एर्थ का लॉर्ड उसके ऊपर दृष्टि दे रहा हो, राइट, तो ऐसे केस में फिर क्या होगा, जब तृतीयेश की दशा आएगी, जब तृतीयेश की थर्ड लॉर्ड की जब दशा अंतर्दशा आएगी, उस केस में फिर भाई या बहन की डेथ हो सकती है, राइट। और भी चीज़ें हैं, मान लीजिए कि लग्नेश है, लग्नेश का आप भोगांश देखिए, हर एक ग्रह का अपना भोगांश होता है, इतना राशि, इतनी डिग्री, इतने मिनट्स, इतने सेकंड, इस तरह से। तो लग्नेश का कोई भोगांश होगा तो लग्नेश के भोगांश से आप थर्ड यानी तृतीयेश के भोगांश को घटाइए, राइट। लग्नेश का जो भोगांश है उसमें से तृतीयेश के भोगांश को हमने घटा दिया, राइट। तो जो शेष राशि कुछ बचेगी तो उस राशि में, उस शेष में आप दशमेश और मंगल के भोगांश को जोड़कर फिर से घटाइए। फिर से आपको बताते हैं, मान लीजिए लग्नेश के भोगांश है, इसमें आप तृतीयेश के भोगांश को आपने घटा दिया, जो शेष बचा उसमें से दशमेश और मंगल के भोगांश को जोड़िए और उसको घटा दीजिए, तो शेष जो राशि आएगी, जब उसमें गोचर का शनि आएगा, गोचर में जब ट्रांजिट में शनि आएगा, उस केस में फिर भाई बहन की मृत्यु होगी, राइट। ये एक इम्पॉर्टेंट एक चीज़ है। और भी चीज़ें हैं, मान लीजिए कि लग्नेश है, लग्नेश का भोगांश प्लस तृतीयेश का भोगांश प्लस मंगल का भोगांश प्लस दशमेश, सब जोड़ दीजिए। लग्नेश का भोगांश, तृतीयेश का भोगांश और मंगल का भोगांश और दशमेश का भोगांश, चारों को जोड़ दिया हमने, जो राशि आए उसका आप नवांश निकालिए, डी नाइन कुंडली में देखिए, तो वो डी नवांश, उसके नवांश में जब गोचर में शनि आएगा तब भी भाई बहन की डेथ होगी। इस तरह से भाई बहन की मृत्यु के बारे में भी जाना जा सकता है। तो आज आपको बताया कि छोटे भाई बहन से कैसे संबंध होंगे जातक के, उसके बारे में डिटेल, वो छोटे भाई बहन को क्या जीवन में कष्ट हो सकता है या कोई उनकी मृत्यु हुई हो सकती है, और मृत्यु का समय भी आप देख सकते हैं, जान सकते हैं कुंडली को देख के। इस तरह से ये डी वन कुंडली का थर्ड हाउस देखिए, थर्ड का लॉर्ड और मंगल जो इनका केयर टेकर है या कारक है उसको देखिए, और साथ में डी थ्री कुंडली भी देखिए, तो इससे आप सारी चीज़ें देख के बता सकते हैं। इसको आप डिटेल में देखिए और बहुत ही इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं ये सब। खुद अपनी कुंडली में देखें, अपने फ्रेंड्स रिलेटिव्स कुंडली में आप देख सकते हैं और इसको स्टडी करिए। Thank you.